हेलो बच्चों, कैसे आप सभी? होप करती हूँ कि सभी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, आप लोग के लिए मैं लेके आई हूँ शंट। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये हो सकता है कि आपको तीन नंबर या चार नंबर में पूछा जाए और अगर इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल पूछा जाता है तो फिर ये मतलब चार या पाँच नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कि शंट एक छोटा सा टॉपिक है और बहुत ईजी सा टॉपिक है। एक बार में आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और एग्जाम में आएगा तो आप ईजिली लिख लेंगे, ठीक है। तो चलिए समझते हैं। शंट एक कम प्रतिरोध का एक आ, मतलब कम प्रतिरोध का तार होता है, एक तार होता है, ठीक है। ये है शंट। इसी से समझ लीजिए कि एक कम प्रतिरोध का तार होता है जिसे धारा मापी की कुंडली के साथ समांतर क्रम, समांतर क्रम मतलब क्या होता है कि जैसे ये धारा इधर से आ रही है तो ये यहाँ से बहेगी, बट यहाँ पे हम इसको जोड़ भी देंगे ना तो वो धारा इधर से आके ऐसे होके और इसी के समांतर क्रम में मतलब एक ही साथ ये बह रही है, ठीक है। तो समांतर क्रम में जोड़ा जाता है कि इसी के साथ ये जो धारा मापी इसी के साथ यहाँ पे जोड़ दिया गया, एक धारा इधर से आ रही है तो आ, कुछ धारा इधर से चली जाएगी और कुछ धारा इधर से होते हुए भी आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। तो एक क्या होता है, ये एक ऐसा तार होता है कम प्रतिरोध का जिसे धारा मापी की कुंडली के साथ समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। बस ये इसकी परिभाषा है। मतलब पूछा जाएगा कि शंट किसे कहते हैं या क्या होता है, तो इस तरीके से आप इसको लिख देंगे, ठीक है। अब आगे क्या होता है, अब इस तरीके का आप एक डायग्राम बना देंगे, एक धारा मापी बनाएंगे, उसमें एक शंट मतलब एक तार जोड़ देंगे, वो शंट है और धारा इधर से इधर प्रवाहित हो रही है और ये आगे चल के चली जा रही है, ठीक है। तो ये आपका एक इसका डायग्राम हो जाएगा। अब इसके कभी कभी उपयोग पूछ देता है, तो धारा मापी का क्या उपयोग है, यहाँ पे देख ही रहे हैं हम कि इसकी धारा मापी की प्रबल धारा से सुरक्षा के लिए, कि जैसे मान लो बहुत प्रबल धारा हो तो वो इधर से न जा पा रही, मतलब इधर से जाने में लोड लग रहा हो, तो इसीलिए इसको डिवाइड करके जाती है, तो थोड़ा सा कम लोड पड़ता है इसके ऊपर, ठीक है। ये इसकी सहायता कर देती है इस तरीके से, तो इसीलिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, प्रबल धारा से सुरक्षा के लिए। फिर धारा मापी को अमीटर में रूपांतरित करने के लिए, ये धारा मापी को क्या करता है, अमीटर में भी रूपांतरित कर देता है। फिर अमीटर के परास को बढ़ाने के लिए, मतलब इसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए एक तरीके से, फिर अधिक से अधिक धारा को भी प्रवाहित किया जा सकेगा क्योंकि वो दो भागों में डिवाइड होके भी आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। तो बहुत ज्यादा लोड नहीं पड़ेगा इसके ऊपर। <clears throat> तो ये हो गया इसके उपयोग। अब इसका लाभ क्या है कि धारामापी की कुंडली और संकेतक क्षतिग्रस्त नहीं होते हैं। तो इसका जो कुंडली है मतलब धारामापी का और संकेतक है वो बहुत ज़्यादा तीव्र धारा आने से मतलब क्षतिग्रस्त नहीं होगा क्योंकि वो दो भागों में बढ़ जाएगी शंट की वजह से, तो वो आराम से इजीली चल जाएगा, क्षतिग्रस्त नहीं होगा। धारामापी की प्रभावी प्रतिरोध बहुत कम हो जाता है, अतः उसे किसी परिपथ में जोड़ने पर उस परिपथ में बहने वाली धारा के मान में कोई उल्लेखनीय परिवर्तन नहीं होता है। तो मान में परिवर्तन कैसे होगा, क्योंकि जो धारा तो जो धारा यहाँ से आ रही है वो धारा ही आ, थोड़ी सी इधर और थोड़ी सी इधर होके दोनों उतनी ही धारा है, मतलब उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, वो आगे चल के बढ़ जाएगी, बस वो यहाँ से बट जा रही है दो भागों में, ठीक है, फिर वो एक हो जाएगी, तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा।
बट इसका एक हानि भी है, मतलब इससे कमी क्या है कि शंट लगाने से धारामापी की सुग्राहिता में कमी आ जाती है। क्या होता है ना कि जब तक कहते हैं ना कि जब तक एक है तब तक बढ़िया है, वैसा वाला हिसाब है कि अगर उसे दो भागों में तोड़ दिया जाता है तो थोड़ा वो तोड़ के जुड़ने वाला जो हिसाब होता है ना कि तोड़ के उतना वैसा नहीं जुड़ पाता है जैसा वो पहले था, वैसा नहीं बन पाता है। तो वही यहाँ पे वो वाला ही एक वो बात लागू होती है कि भैया यहाँ पे हमने तोड़ दिया उसको दो भागों में, तो उसको चाह के भी वैसा वाला नहीं कर सकते कि मतलब वो जो एक ही लाइन से जा रही थी धारा वैसे नहीं बना सकते, क्योंकि वो तो यहाँ से टूट के अलग जा रही है और इधर से अलग जा रही है, तो थोड़ा बहुत तो अंतर पड़ता ही है। तो क्या होता है, उसकी सुग्राहिता में कमी आ जाती है, तो इसी को ये एक कमी है। अब इससे रिलेटेड जो गणितीय इसका निकालने, व्यंजक निकालने की एक प्रक्रिया है, अगर वो आपको चाहिए होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। बट अगर आपको तीन नंबर में आता है तो इतना लिखना आपके लिए इनफ है, इतने में आपको तीन नंबर मिल जाएंगे। सो I hope कि वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए मैं मिलूंगी आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में। कुछ और समझना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching.